तो यहाँ पे मैंने ऑयल में खूब सारा प्याज डाला है और यहाँ पे गाजर में थोड़ा सा दूध और घी डालकर उबलने के लिए मैं रख लूँगी। घिस कर नहीं बनाऊँगी तो उबाल कर ही मैं यहाँ पे हलवा बनाऊँगी। तो जितना दूध था मैंने पलट लिया क्योंकि इसी पतीली में मैं और दूध गर्म करूँगी। पहले मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया क्योंकि पहले गर्म किया था ना दूध इसमें तो फिर ये पतीली नीचे से जल जाती, इसलिए मैंने थोड़ा सा पहले पानी डाल दिया और फिर दूध। और यहाँ पे मैंने जो मसाला था वो मतलब बन गया है और आज मैं बना रही हूँ सब्ज़ी प्याज और मशरूम की। तो यहाँ पे थोड़ी सी अदरक लेकर आई थी ना तो वही मैं छील कर धो धा के रख लूँगी और जब भी चाय बनेगी ना तो चाय में डालने के लिए आसान रहेगा बार बार धुलनी नहीं पड़ेगी। और जैसे कि मैं प्याज और मशरूम बना रही हूँ तो वैसे तो इसमें मटर भी पड़ती हैं, आलू भी डालते हैं, लेकिन मुझे ना आलू मटर बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है मशरूम में। और आलू मटर डाल दो ना तो उसके बाद फिर मशरूम का उतना पता नहीं चलता है, इसलिए मैंने खूब सारी प्याज डाली है और बस मशरूम थोड़ी सी मैं तरी वाली बनाऊँगी ये सब्ज़ी, क्योंकि सूखी सब्ज़ी खाने का मेरा बिल्कुल भी मन नहीं है। मुझे मतलब मशरूम ऐसे ही अच्छी लगती है कि मशरूम और खूब सारा प्याज हो और थोड़ी सी तरी वाली हो तो बहुत ही यम्मी लगती है। अगर आप लोगों ने कभी बनाई नहीं है तो प्लीज़ बनाइएगा, ट्राई करेगा, आपको भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। तो यहाँ पे थोड़े से बर्तन थे तो वही मैं धो के रख ली हूँ। प्लेट वगैरह ही थी, ज़्यादा नहीं थी। साथ साथ में किचन भी साफ़ करना पड़ता है क्योंकि फिर पानी वानी फैल जाता है ना तो फिर कुछ काम करने का मन नहीं करता है। और थोड़ा सा कटहल था, कटहल लेकर आई थी तो उसको भी मैं उबाल लूँगी। तो वैसे वैसे तो कटहल को ना ऐसे भी बनाते ही हैं मतलब फ्राई करके आप लोग भी बनाते होंगे, लेकिन वो ना सूखा सूखा सा हो जाता है तो इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा तेल डाल लिया है और इसको मैं काट छाँट लूँगी और उसके बाद इसको उबाल लूँगी धोकर। तो उबाल कर ना थोड़ा तरी वाला बन जाता है और सूखा सूखा नहीं रहता है और इसमें ना टमाटर नहीं डालूँगी। इसमें टमाटर ना डालो, प्याज, लहसुन, अदरक डालो ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और ये देखिए, ये मशरूम मतलब सब्ज़ी थोड़ा पक गई है, थोड़ा सा मैं इसमें पानी डालूँगी ना, थोड़ा तरी इसमें मुझे कम लग रही है और पानी डालकर थोड़ा और पका लूँगी तो काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो मतलब मुझे ना मशरूम की सब्ज़ी ऐसे अच्छी लगती है कि उसमें मशरूम का स्वाद आए और मटर आलू डाल देते हैं तो फिर वो स्वाद नहीं आता है, तो इसलिए मैं मटर आलू नहीं डाली हूँ। और यहाँ पे मैंने कटहल धो लिया था और अब मैं इसको उबाल लूँगी। और जो मेरा फैमिली चैनल है उसको भी subscribe करेगा।
साथ ही इस Video को लाइक करेगा, शेयर करेगा और इस चैनल को भी subscribe करेगा। तो इस यहाँ पे मैं मतलब दूध उबल गया है तो इसको हटा लूँगी। अब मैंने कुकर रख लिया है तो यहाँ पे एक दो सीटियाँ आएंगी तो बस कटहल उबल के तैयार हो जाएगा।
Hello everyone, welcome back to my youtube channel Surmila Rawat Uttarakhandi. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो, तो इससे पहले मैंने जो Video पोस्ट किया था और आप लोगों ने वो Video देखा भी होगा, उसका टाइटल पढ़ा और कुछ व्यूअर्स ऐसे हैं जिन्होंने टाइटल पढ़कर ही मुझे कमेंट कर दिया। तो प्लीज़ उनसे ये रिक्वेस्ट है कि Video को फुल वॉच करेगा तो फिर आपको आगे पता चलेगा। आपने शायद टाइटल पढ़ा और फिर आप लोगों ने कमेंट कर दिया है, तो बस मैं यही रिक्वेस्ट करती हूँ कि Video को फुल वॉच करेगा। तो अभी रात के आठ बज गए हैं और यहाँ पे जैसे कि आपने देखा आधा डिनर मैंने बना लिया है, मतलब मैंने सब्जी बना ली है और आटा भी, आटा नहीं लगाया है, तो मतलब मैं आटा लगाऊंगी, रोटियां बनाऊंगी और थोड़े बर्तन हैं वो धोऊंगी। तो यहाँ पे मैंने पहले वाले Video में शेयर किया था कि सांची दूध लेकर आएगी तो फिर गाजर का हलवा बनेगा, तो सांची दूध ले आई और गाजर चढ़ाई थी तो उबल गई होंगी, अभी मैं चेक करूँगी और फिर हलवा बनाऊँगी। थोड़ा टाइम लगेगा हलवा को बनाने में और साथ ही रोटियां बनाऊंगी और अभी थोड़े से बर्तन पड़े हुए हैं तो बर्तन धोऊंगी। तो चलिए फिर मेरे साथ किचन में।
तो सब्ज़ी बन गई और जो कटहल उबाला था वो भी उबल गया, साथ ही गाजर भी उबल गई है और अब मैं इसको मैश कर लूँगी। तो आज ना मैं खोया नहीं डालूँगी, जब मैंने पिछली बार बनाया था तब मैंने खोया डाला था, लेकिन इस बार मैं दूध ही ऐड करूँगी इसमें और दूध को खूब पकाऊंगी जब तक कि वो गाढ़ा ना हो जाए। मतलब गाजर के साथ ही ना दूध अच्छे से उबल जाएगा, पक जाएगा, तो मतलब एक तरफ से वो खोया का ही काम करेगा। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी चढ़ा लिया है क्योंकि हस्बैंड आ चुके हैं ड्यूटी से, तो गर्म पानी कर रही हूँ। और ये देखिए ये अच्छे से मैश कर लिया है मैंने। और इस हलवे के लिए मैंने ड्राई फ्रूट भी कट कर लिया है। और ये देखिए कटहल भी उबल गया है। तो ये कटहल की सब्ज़ी तो मैं कल सुबह बनाऊंगी टिफ़िन के लिए, मतलब हस्बैंड टिफ़िन ले जाएंगे बच्चे तो उनके लिए। और अभी यहाँ पे थोड़े बर्तन थे तो वो धो लेती हूँ साथ के साथ ही, मतलब वही किचन में रहो ना तो फिर कुछ थोड़े बहुत बर्तन होते ही रहते हैं जब तक कि खाना बनता है। और वैसे भी मैं जमा नहीं करती हूँ बर्तनों को और मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो साथ के साथ ही मैं एक बर्तन भी होगा या दो भी होंगे तो मैं साथ के साथ ही धोती रहती हूँ। तो अभी तो ये डिनर से पहले के बर्तन हैं और फिर डिनर करेंगे उसके उसके भी बर्तन हो जाएंगे तो वो मैं लास्ट में धोती हूँ एक बार।
क्योंकि बर्तन इकट्ठा कर लो ना तो फिर बहुत ज़्यादा टाइम जाता है बर्तनों को धोने में। तो इसलिए और फिर ना सिंक से स्मेल भी आने लग जाती है अगर जूठे बर्तन पड़े रहें सिंक में तो। तो इसलिए और फटाफट से हाथों हाथ एक एक दो दो बर्तन धोते रहो ना तो फिर स्मेल नहीं आती है। यहाँ पे मैंने चाय बना ली है हस्बैंड के लिए और समीक्षा के लिए कॉफ़ी बन रही है यहाँ पे। तो समीक्षा आ गई है किचन में तो अब वो अपने लिए कॉफ़ी तैयार करेगी। यहाँ पे मैंने दूध रख लिया है गर्म करने को कॉफ़ी के लिए। और बस समीक्षा का यही काम होता है थोड़ा सा, अपने लिए कॉफ़ी ले जा रही है वो। तो हलवा तो तैयार हो गया था और अभी मैं ये कटहल पलट के रख लेती हूँ साइड में तो फिर इसको मैं ना फ्रिज में रख लूँगी। और अभी मैं इस कुकर में जो गाजर है उसका हलवा तैयार कर लेती हूँ। और उसके बाद मैं आटा लगाकर रोटियाँ सेक लूँगी। तो तीन दिन से मैंने कोई भी Video पोस्ट नहीं किया है। तो उसके बाद मुझे ये वाला Video पोस्ट करना था, लेकिन आज काफ़ी दिन हो गए हैं। अब जाके मैं ये वाला Video पोस्ट करूँगी क्योंकि ना आ, मैंने ये Video शूट किया था जब जिस दिन तो उसी दिन मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। तो फिर उसी वजह से ये Video पोस्ट नहीं कर पाई। शूट मैंने कर लिया था। और आप सोचोगे कि मेरी तबीयत ही ख़राब होती रहती है, पता नहीं क्यों काफ़ी टाइम हो गया है जब से मैं यहाँ पे आई हूँ तो तब से ऐसा लग रहा है कि मुझे नज़र ही लग गई है और तबीयत मेरी ख़राब होती जाती है। तो यहाँ पे देखिए मैंने ड्राई फ्रूट काटे थे तो नारियल मैंने पहले ही डाल लिया है मोटा मोटा ही नारियल काटा है मैंने, साथ में थोड़ा पक जाएगा, गल जाएगा। तो मैं ये कह रही थी कि मेरे को, मुझे ना पता नहीं क्यों नज़र लग गई है, ऐसा लग रहा है। तो जब देखो तबीयत ही मेरी ख़राब होती जाती है। तो अब Video का एंड करती हूँ और मिलती हूँ किसी और Video में। Thanks for watching.